ओम शानती आपका मेरे चैनल में स्वागत है आईए आज हम बनाते हैं कृष्ण जन्मस्ट में इस्पेशल धनिया पंजरी और पंचामरिक किरिस्पी आज मैं आपके साथ सेर कर रही हूँ यहाँ पर मैंने काटोरी का माप लिया है अधा काटोरी मैंने धनिया को साप करके लिया है इसको धोके सुखा लिया हूँ और यहाँ पर मैंने कुछ ड्राइफ फुर्स को छोटे टुकडो में काट लिया हूँ देखिए काजू, किस्मिस, बदाम और गरी है धनिया को हम medium flame पे भून लेंगे, 3-4 मिनट में अच्छे से धनिया भून जाता है, जब इसमें 80 खुजू आने लगे, तब तक इसे हमें भून लेना है, धनिया भून गया है, कलर भी चेंज हो गया, अब इसे हम ठंडा करके पीस लेंगे, अब इसी कड़ाई में एक चमस घी डाल रही हूं, अब इसमें हम माखाने डाल देंगे, मैने माखाने को भी छोटे टुगडों में काट लिया है, आप चाहे तो इसे गोटा ही भून सकते हैं, बाद में इसे क्रस्कर सकते हैं, मखाने भून गए हैं अब यहां पर मखाने निकालके फिर एक चमच तेल डालेंगे और इसमें कटवे बदाम को डाल देंगे काजू डाल देंगे और इसे हम भून लेंगे अब यहां पर मैं थोड़े से मखज का इस्तमाल कर रही हूँ अब इसमें चिरोंजी भी डाल सकते हैं इसे भी भून लेंगे जब भून जायते हैं इसमें हम कदू किया हुआ नारियल डाल देंगे भूनने के बाद उसमें फिर किसमिस मिला देंगे ऐसे भी हम भून लेंगे दो मिनट जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए तब तक हम इसे भून लेंगे देखिए हमारा ड्राइफ फूट्स भून गया है अब धनिया को हम पाउडर कर लेंगे ठंडा होने के बाद इस तरह से मैंने इसे पाउडर कर लिया है अब एक बड़े बाउल में डालेंगे इसको इसके बाद भूने हुए ड्राइफ उसको डाल देंगे चीनी का पॉडर डाल देंगे मैंने अधा कड़री चीनी का पॉडर लिया है चीनी को मैंने पीस लिया था इसे मिक्स करेंगे अच्छे से और ये हमारा धनिया पंजिरी भोग के लिए तैयार हो गया इसे एक बार आप ज़रू ट्राई करें और भोग लगाएं भागवान को अब इस पंचामरीद बना लेते हैं यहाँ पर मैं अधा कुटरी दही दूद एक चमश घी एक चमश मद और चार चमश चीनी का इस्तमाल किया है चीनी को मैंने पिगला दिया है अब बावल में दूद डालेंगे चीनी डालेंगे इससे अच्छी से मिक्स करेंगे चीलनी पिगलने तक पंचामरीद की क्वांटिटी हम अपने जरुद कनोसार कम ज़्यादा कर सकते हैं अब इसमे एक चमश खी डाल देंगे मध डाल देंगे अनी मिला देंगे दही मिला देंगे और इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है अब चाहें तो इसे विस्कर से भी मिक्स कर सकते हैं और यह हमारा पंचामरित भी तैयार हो गया है जब भोग लगाना होगा उस समय हम इसमें तूसरी पत्ता डालके और भोग लगाएंगे अगर आपको मेरी रेस्पी अच्छे लगाता है मेरे चाहरे को लाइक और सब्सक्राइब करें और इसे एक बार जरूर बनाएं और इस जर्मनस्ट में भोग लगाएं